हेलो दोस्तों, आज मैं बना रही हूँ बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बच्चों का खेल है, इसे कोई भी बना सकता है और सबको बहुत ही पसंद आता है और बहुत ही जल्दी झटपट बनने वाला रेसिपी है। आप इसे ज़रूर अपने मेहमानों को खिलाएँ, बनाएँ और मेहमानों को भी बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है half litre milk, regular milk, और इसे एक बॉयल आने तक हम इसे कुक करेंगे। बॉयल आने पर हम डालेंगे इसमें शुगर। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर डालिएगा। मैंने तीन टेबल स्पून मैंने शुगर डाला है और इसे हम अच्छे से घुलने देंगे। फिर मैंने लिया है कस्टर्ड पाउडर दो टेबल स्पून और गर्म पानी से हम इसे फेंट लेंगे और इसे कोई लम्स ना आए, अच्छे से फेंटना है गाइस। फिर हम दूध में हम इसे मिला देंगे, एक हाथों से हम डालेंगे और एक दूसरे हाथों से हम इसे घोलेंगे। ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स होना चाहिए। ये पूरा मिल गया है और इसे हम थोड़ा बॉयल आने तक कुक करें, ठीक होने तक हम इसे कुक करेंगे। फिर मैंने बाउल में सारा इसे निकाल लिया और दो घंटे के लिए हम इसे फ्रिज में रख देंगे। फिर दो घंटे के बाद मैंने इसे निकाल लिया है गाइस। इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं, ये कुछ इस तरीके से हो गया है, थोड़ा और गाढ़ा हो गया है। फिर हम डालेंगे इसमें फ्रूट्स, जैसे कि मैंने डाला है आम, केला मैंने डाला, फिर मैंने डाला है अंगूर, थोड़ा मैंने खजूर डाला और इसी तरीके से आपके पास जो भी फ्रूट्स है वो डाल दीजिए। मैंने चेरी भी डाला, ऊपर से मैंने अनार डाल दिया है। अनार से तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है और स्वाद और बढ़ जाता है अनार से। मैंने ये सारा डाल दिया है। ये तो ऑलरेडी ये तो चिल्ड है, एकदम ठंडा है। आप इसे मिक्स कीजिए अच्छे से, हल्के हाथों से इसे मिक्स कीजिए गाइज़। और फ्रूट्स आप पहले ना डालें, ये थोड़ा चिल्ड हो जाए उसके बाद डालें, इसका लुक अच्छा आता है। और इसे ठंडा ठंडा आप सर्व कीजिए, चिल्ड है एकदम। आप खाइए, मेहमानों को दीजिए, बच्चों को दीजिए। मैं तो जा रही हूँ खाने।